पानी थोड़ा गर्म कर लीजिए, हल्का गर्म कर लीजिए। देखिए, एक बर्तन में थोड़ा मैदा लीजिए, नमक डालिए, तेल डालिए। मैदा के साथ तेल को अच्छे तरह से मिक्स कीजिए। अभी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालिए। मिक्स कीजिए, इस तरह से प्रेशर डाल के मिक्स कीजिए। मैदा का डो रेडी है। डो को ढक के एक घंटे के लिए रख दीजिए। इसी में मटर डालिए, हरी मिर्च डालिए, अच्छे तरह से इसको मिक्स कीजिए। देखिए पेस्ट बन गया। गैस ओवन को जला लीजिए, उसके ऊपर कढ़ाई बिठाइए, अच्छे तरह से गरम कीजिए। कढ़ाई गरम हो गया, अभी उसमें तेल डालिए। तेल को गरम कर लीजिए, थोड़ा नमक डालिए, थोड़ा हिलाइए, नमक के थोड़ा हिलाइए। मटर का पेस्ट डाल दीजिए। अच्छे तरह से धीरे धीरे तेल के साथ इस तरह से मिक्स कीजिए। मीडियम फ्लेम में इसको इसी तरह से 10 मिनट तक पकाते रहिए। अगर ये नीचे लग जाए तो इसको इस तरह से पकाना पड़ेगा। धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, मसाला को एक साथ मिक्स कीजिए। इस तरह से दो मिनट तक इसको पकाते रहिए।
देखिए पूरी रेडी है। अभी गैस को बंद कर दीजिए। मैदा से छोटा छोटा पेड़ा बना लीजिए इस तरह से। पेड़े से इस तरह से छोटा कटोरा बनाइए। कटोरा बन गया। इसके अंदर पूर डालिए। अभी इसका मुंह बंद कर दीजिए। इस तरह से थोड़ा दबा के बन गया। देखिए मैंने बना लिया। एक छोटा कटोरी में तेल ले लीजिए। कटोरी से थोड़ा तेल लगा के धीरे धीरे इसको हल्के हल्के करके बेल लीजिए। देखिए हो गया। एक कढ़ाई में तेल डालिए। थोड़ा ज़्यादा तेल लगेगा क्योंकि ये डीप फ्राई होगा। देखिए तेल को अच्छे तरह से गरम करके उसके अंदर धीरे धीरे इसको छोड़ दीजिए। देखिए कचौड़ी बन गया। दूसरी कचौड़ी डालिए। इसी तरह से एक एक करके आपको सब कचौड़ी फ्राई करना पड़ेगा। देखिए सब कचौड़ी अच्छे तरह से फूल रहा है। टुडेज रेसिपी हरे मटर की पूरी रेडी है।